जूदे देपर पुने तालिया वजा के मातादीम की पन्यार का स्वाके सम्मान करें जैकाड़े के साथ होजी पुर्दे उदाजी भाराजी की पौद बहुत अद्यवाद में आज पधारे वहें कि दाव धाम पे उपक हमारे नेपी महराज बद्युदाजी का आश्रवाद लेने के लिए और सभी मंच पे बैठे साथू संत यह राजनितिक जो हमारे विधायक और मेरी प्यारी प्यारी जन्ता मेरे भुजरक नोजवान साथे और मेरी माता बैई ने सबका यह पधारे इस मंदर पे सबका हार्तिक स्वागत अभिन्दन करता हूं तहे दिने से आभ्यार वर्ट करता हूं महाराज जी के आशिरवाद से आशिरवाद से मैं भी महाराज जी महंद्यपूरवाला जी का आशिरवाद लेकर निकड़खा और बाबा ने इतना दिया मेरे को जो कि में शोच में नहीं सकता और फिर महाराजी के फिर आप क्या अश्रवाद लिनायों बहुत बड़ा काम करने के लिए में लक्षे लेके चल रहा हूं और उस लक्षे में मंद्रों का अंद्रमार भार्मी का आस्ता से जुड़ा हूं पक्चीस साल से दर्दर की ठोकर खाते हुए एक बांशूर तैसल से छाट का भीलाट मेरा गाउं है जो खोरी बस इस्टेंड के पास रह रहा हूं वहां से निकलकर मैं दुनिया के 26-27 राज्य लेते फिर आज आपके धाउदाम बल्देवदार जी भाराज के लिए मंदिरों का लक्षे लिया 17 मंदिर बढाकर तयार कर चुका चार मंदिरों का मूरत लगा चुका और महाराजी बल्देवदार जी के सरण में आया हूं कि सारी पबलिक और जन्ता भाराज जी शाशिरवान मांगति है और महाराज जी आप हमारे से माले क्या लेना चाते हो वो बता दो मंदिर के अंदर में देने के लिए आप आज तक मैंने कहीं भी मैंने मेरे मुझे गोशना नहीं की या तो यह पब्लिक बता दे यह महराजी बता दे सादो संद बैठें सारे रागनतिक बैठें सारे जो भी मेरे से है आज मेरे लिए जो दिया है भगवाम ने वह इतना दिया है कि वह आपके लिए देने के लिए दिया है ना कि मेरे घर के लिए दिया है मैं कहीं नोकरी करता 20,000 रुपे मिलते मेरे को बेटा नोकरी करता 20,000 रुपे मिलते आरे मैं महारासरी से बिलकुल उगत हूँ आज तक किशी भी भगतगों उन्हों नहीं कहा कि तुम हमें दोर पे दे के जा। यह यह कहते हैं कि अगर कोई एक चाओं लेकाया वो भी एक लाग के मरावर है और एक कुंडल लेकाया वो भी एक कुंडल के मरावर है। यहां संभुद्र साग्र है, यहां तो जो भी अपनी इच्छा से देता है, महारासर उसको श्रीकार करते है, और कोई नहीं भी देता है, उसके उपर भी महाराजी का आशिरवाद बना रखता है, मैं यहां आने से पहले फकीर था, शड़क के उपर था, एक्दम फुटपाद के था, लेकि जब से मैंने दाउद हम की इस देहली पे शर्ड रखी, कि मेरी रूठी थी किसमत लेकिन अब महरवान हो गई, रूठी थी किसमत मेरी लेकिन महरवान हो गई, अर बाबा बलदेव महराज की करपा से, पूरे रादस्तान में मेरी मन संचाल के रूप में पहचान हो गई, मैं भी महराज जी शी लेत वाया हूँ, जब आपकी पहचान होई तो मेरी भी पहचान होगी, ऐसी कोई बात नहीं, ठीक है, और मैं जितना दांद हमें दे रहा हूना, उतना डबल हो महराज जी आज तक नहीं माँगे, और ये मेरी जनता जनारदन बैठी है, ठीक है, ये जनता जनारदन जो मेरे को आदेश कर देगी, मैं आदेश का पारण करके जाए हूँ, क्योंकि महराज, जो मेरे को मिला है, दन दोलत दिया है, एक प्रोपर्टी का बिजमिस कर रहा हूँ, छोटे छोटे परसादी का कारिकरम भी हाल, महिंदे मैं अभी प्रोग्राम रखता हूँ, महिंदी पुर्बाला जी भी, खाटु शाम जी में तिर्वेनी धाम के ओपर और जगे जगा भी ओर भी थोड़ा सा आगे बढ़ा दिया, और जो ये जनता जनार्दल कहिदे की है, ये मेरी मा, जो मेरे बुजरक और मेरे साथी जो बेठे हैं, भाई, भेन बेठे हुए हैं, ये जो मेरे बास्तरवाद देते हैं, कोई करते जवाद हूँँ, बालाजी महराज का मंदिर है नीचे, और शंकर भगवान का मंदिर है, समाध्या बढ़ी हूई है, इसकी जो जितने भी लागत आएगी, और वो मंदिर बढ़ा क्यादी है, जितने, और भी कोई बात हूँ, थाकुर जी के लिए, एट है दर्वाद हुटागेट, इसकी जो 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 इस मंद्र का निर्मान, जितनी भी लागत आएगी, चाय आए पाच करोड रुप्या, और चाय लगें साथ करोड रुपे, परंद ये बढ़ा कर अगले बार जो पर ये प्रोग्राम होगा, तब तक तयार करके दे जाएगा, जिए भी लोग्राम चिए जो तक पिर दे जाएगा,